कि हमलो फेंज्ड मतमुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में इस वीडियो क्लास में हम डिसकस करेंगे अभी प्यास पी यौ प्री के कुछ रियल कोश्चन्स और यह कोश्चन बैंकर के एक्जाम के लिए भी काफी इंपरेट रहेंगे तो चलिए देखते हैं इन कोश Pen Circle में भी इसके बारे में बताएं. Blocks पढ़ने के लिए आपको Login करने की ज़रुवत नहीं है. आप साइट पर जाकर Blocks section में जाकर इन Blocks को पढ़ सकते हैं. तो चलिए देखते हैं इन Questions को. देखें ये Question IBPS PO Pre-Exam में पूछे गए हैं, लेकिन सेम इसी तरीके के Question Bank Clerk Exam में भी पूछे जा सकते हैं, Pre में और Means में. यानि IBPS PO Pre में जो Questions पूछे जाते हैं, सेम उसी तरीके के Question आप Bank Clerk Means Exam में एक्सपेक्ट कर सकते हैं. ठीक है? अब देखें एक ये नए Pattern के Questions हैं, और Banking Exam आप जानते होंगे कि इसमें जो Questions आ रहे हैं इस समय, वो काफी Dynamic Nature के आ रहे हैं, और Pattern Change करकर Questions पूछे जा रहे हैं, ताकि इसका Purpose ये होता है कि Students का जो Original Aptitude है, Students का जो Original IQ है, वो Check किया जा सके. ठीक है, इसलिए Banking में जो Questions आ रहे हैं, वो Changed Pattern पर पूछे जाते हैं. अब यहां से आम इन Question को देखते हैं, देखिए इस Question में आपको क्या करना है, वोर्ड रेप्लेस्मेंट इन इस सेंटेंस, यानि ये जो सेंटेंस दिया है, इसमें एक पूरे सेंटेंस में चार वर्ड बोल्ड में दिये हैं, आप देख सकते हैं, इस पूरे सेंटेंस में Lead, Resumed, Uprising और Appear, ये चार वर्ड इसमें बोल्ड में दिये हैं, लेकिन इन चार वर्ड की Position हो सकता है गलत हो, यानि इसका मतलब ये है कि A के स्थान पर हो सकता है B आए, और B के स्थान पर हो सकता है A आए, या C के स्थान पर C जो है, और उसके According ही फिर आपका आंसर होगा, तो एक ये नया pattern है, ये विल्कुल latest pattern है, और इस तरह के Question अभी Recently जो IBPS Clerk Mains 2019 का एक्जाम हुआ है, उसमें ये Question पूछे गए हैं, 20 January 2019 को जो एक्जाम हुआ है, उसमें ऐसे Questions पूछे गए हैं, तो इसको हम यहां से देखते हैं, Some American Official Lead to Hope, Lead to Hope का क्या मतलब होगा, कोई मतलब नहीं है इस Lead to Hope का, यहां पर यह यह वर्ड होता है, Expect या यहां पर, अब देखें, यहां पर, यह अप अप अपियर लगाएं, तो यहां पर यह sentence ही हो जागा, Appear to Hope, यहां पर आप अपियर लगाएंगे, तो इसका मतलब होगा, कि Some American Officials Appear to Hope, मतलब कुछ American Officials को देख के ऐसा लगता है, कि वो इस चीज की उम्मीद कर रहे हैं, Some American Officials Appear to Hope, मतलब वो ऐसा लगता है, कि वो इस चीज की Hope कर रहे हैं, तो यहां पर Appear Word सही हो सकता है, ठीक है, और चूकि यहां पर लखा है, To a Popular Apprising, तो Lead जो वर्ड होता है, उसके बाद हम Two Proposition का प्रियोग करते हैं, तो यहां पर आप Lead लगा सकते हैं, ठीक है, यानि A और C को आपस में आप Interchange कर सकते हैं, और A और C को Interchange करके यह Sentence आपका सही हो जाएगा, यदि आप A और C को Interchange करते हैं, ठीक है, तो उसके बाद ही Sentence क्या हो जाएगा, Some American Officials appear to hope that resumed sanctions on Iran will lead to a popular uprising, इस Sentence का मतलब क्या है, कि कुछ American Officials को देखके ऐसा लगता है, कि वो उम्मीद कर रहे हैं, कि इरान के जो Resumed Sanctions हैं, इरान को जो हमने जो Sanctions दिये हैं किसी भी चीज़ के लिए, उससे एक विद्रोख खड़ा हो सकता है, कुछ Officials ऐसा मानते हैं, तो popular uprising, यानि uprising word तो यहाँ पर सही है, और Resumed Sanctions, ऐसे Sanctions जिनको Resume कर दिया गया है, तो Resumed Sanctions यहाँ पर Noun है, और Resumed यहाँ पर Adjective भी तरह काम कर रहा है, ऐसे Sanctions जिनको Resumed कर दिया गया है, और Apprising, popular Apprising मतलब जो एक Common है, तो यहाँ पर A और C को आप Interchange करके, इस Sentence को सही कर सकते हैं, ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा Only A and C, B और D मैंने बताया आपको कि B और D जो हैं अल्रीडी सही है, तो इसलिए A, C और B, D आंसर नहीं होगा, आंसर होगा A और C, क्योंकि A और C को Change करने से यह Sentence आपका सही हो जाएगा, तो यहां पर आपका आंसर होगा Only A and C, I hope आपको यह समझ में आया होगा, और इस तरह से Questions को आपको करना है, Common Sense Approach आपको रखनी है, Reading आपको जहाद स्यादा करनी है, English Newspaper की, Particularly Hindu Newspaper की Reading आपको Regularly करनी है, ठीक है, अब देखते हैं Second Question, अब देखिए इसमें हम किस तरीके से करेंगे इस Question को, Tariff has imported, अब देखिए यहां पर Has लगा हुआ है, तो Has क्या है, एक Helping बरबर, इसका मतलब यहां पर एक Subject आएगा, और Subject के स्थान पर हम किसको लगा सकते हैं, Subject के स्थान पर हम चाइना को लगा सकते हैं, चाइना यहां से मैं क्यों हटा रहा हूँ, क्योंकि Higher China कुछ नहीं होता, Higher China यदि आप कहते हैं तो यह Nonsense होगा, Tariff Higher हो सकता है, चाइना Higher नहीं हो सकता, समझ मैं आया, Tariff जो है, Tariff का मतलब किसी भी चीज़ पर आप जो भी उसकी जो, जैसे जैसे मोबाइल के जो Tariffs होते हैं, Tariff Plans होते हैं, ठीक है, तो Higher या Lower, Tariff हो सकता है चाइना नहीं हो सकता, यहां पर आप Tariff को ला सकते हैं, और यहां पर आप चाइना को ला सकते हैं, क्योंकि यहां पर हम बोले हैं कि China has imported, मतलब किसी entity ने कुछ काम किया है, यहां पर has लखा हुआ है, जो कि एक helping verb है, यहां यहां पर एक आपको doer चाहिए, और doer कौन हो सकता है, doer चाइना हो सकता है, तरिफ नहीं हो सकता, higher tariff हो सकते हैं, यानि आप A और C को, A और C को आप change कर सकते हैं, तो A और C को जब आप interchange करेंगे, तो यहां पर हो जाएगा, China has imported higher tariff, ठीक है, यानि A और C आप interchange कर सकते हैं, अब यहां पर देखिए, on 603 item imposed from the US, imposed का मतलब क्या होता है, जैसे हम tax को किसी के उपर लगा देते हैं, imposed का मतलब होता है, किसी चीज को किसी चीज के उपर लाद देना, उसको impose कर देना, उसको force कर देना, उसको हम बुलते हैं impose, तो item को हम impose नहीं करेंगे, item को हम import करेंगे, item को import करने की यहाँ पर बात हो रही है ठीक है तो यहाँ पर यहाँ पर देखिए यहाँ पर देखिए आपको third form चाहिए verb की तो imposed आप लगाएंगे तो यहाँ पर सही हो जाएगा और यहाँ पर चुकि हम item की बात कर रहे हैं इसलिए यहाँ पर आप imported लगाएंगे तो सही हो जाएगा तो यहाँ पर भी change की जरुवत है यानि इसमें आपका आंसर होगा A, B Sorry, A, C और B, D यानि B, D को भी change करने की जरुवत है देखिए B यानि imported और D यानि imposed यानि imported की जगे imposed आएगा और तो यह questions है IBPSPO pre-K और यह clerk means exam में इस तरह के questions आप expect कर सकते हैं I hope आपको यह समझ में आया होगा यदि आप पूरे sentence को आप पढ़ेंगे तो यह हो जाएगा China has imposed China has imposed higher tariff on 603 item imported from the US इस तरीके से यह पूरा sentence आपका हो जाएगा ठीक है अब देखते हैं एक यह next sentence है NATO ally NATO का अपने नाम सुना होगा यदि आप GS की तयारी करते हैं current interface की तयारी करते हैं इसका full form है North Atlantic Treaty Organization यह एक organization है ठीक है ally का मतलब क्या होता है friend होता है उसका साथी है यह NATO का साथी है तो NATO का साथी कौन होगा word तो होगा नहीं तरकी हो सकता है तो यानि तरकी को आप यहाँ पर लाएंगे तो सही हो जाएगा और word को आप यहाँ पर लाएंगे तो सही हो जाएगा NATO ally Turkey तरकी जो है वो NATO का एक member है या साथी है तो NATO ally Turkey leads the world मतलब तरकी जो है वो पूरे वर्ड को लीड करता है ठीक है NATO LI Turkey leads the world किस चीज में इन दा यहाँ पर भी change की जरूवत है यहाँ पर आप देखे यहाँ पर यदि आप number लगाएंगे तो यह हो जाएगा in the number of जो कि एक सही phrase होगा ठीक है in the number of journalist jail इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि तरकी जो है वो पूरे वर्ड को लीड करता है यानि तरकी से जितने journalist को jail किया गया है jail में डाला गया है वो उसका number सबसे ज़्यादा है पूरे वर्ड में तो तरकी इस चीज में पूरे वर्ड को लीड करता है इस sentence का यह मतलब है नाटो अलाय तरकी leads the word in the number of journalists jailed जिनको jail किया जा चुका है ठीक है तो यहाँ पर एक तो चारो ही words को आपको change करने की ज़रूद है यहाँ पर A और B और C और D एक तो आपको यहाँ पर change करना पड़ेगा वर्ड के स्थान पर यहाँ पर A, B और C, D A, B और C, D यानि आपका अंसर होगा first इसमें ठीक है A के स्थान पर B आ जाएगा और यहाँ पर C के स्थान पर D आ जाएगा तो आपका अंसर होगा इसमें first ठीक है इस तरह के से इन question को करना है question number 4 देखते है in 2016 rising violence rising violence सही है यहाँ पर इसको change करने की साइज जरूवत नहीं है rising violence क्योंकि violence जो होता है वो rising होता है rising violence मतलब उपर उठता हुआ या भड़कता हुआ भड़कती हुई हिंसा rising violence मतलब भड़कती हुई हिंसा in 2016 में case हुआ था जिसमें जिसमें उरी और पठान कोट के ऊपर कुछ militants ने अटेक किया था यदि आप परेंटाफेस पड़ते हैं तो आपको पता होगा यह उरी जो है वो जम्मू एन कश्मीर में है in 2016 rising violence rising violence ओके है यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है इसमें in पठान कोट by Islamic militants culminated in attacks on Indian forces at उरी और कश्मीर culminated का क्या मतलब है यह keyword है culminated का मतलब है कि कोई चीज का किसी चीज का कहीं से सुरू होना और कहीं पर जाकर उसका खतम होना कल्मी मतलब वो वहाँ पर जाकर चरम सीमा पर पहुँच गया वहाँ पर जाकर वो खतम हुआ इसको हम culmination भी बोलते है culminated actually verb है और culmination जो है वो noun है तो इसमें देखिए उरी और पठान कोट पर एक्चली अटेक हुए थे अटेक जो शुरू हुए थे वो कश्मीर में शुरू हुए थे rising violence violence पहले violence होता है फिर attack होते हैं किसी भी जगे पर या कश्मीर हो या कोई भी जोगा पहले violence होगा पहले वहाँ पर हिंसा भढ़कती है उसके बाद attack करते हैं एक पाथी दूसरे पाथी के उपर तो in 2016 rising violence in कश्मीर होना चाहिए यहाँ पर क्योंकि Islamic militant जो है ये कश्मीर में है और rising violence जो शुरू हुआ था वो कश्मीर से शुरू हुआ था उसके बाद attacks हुए थे Indian forces पर उरी में और पठानकोट में यानि पठानकोट के इस्थान पर कश्मीर आएगा और कश्मीर के स्थान पर इसमें पठानकोट आएगा यानि B और D को आपको इसमें चेंज करने की जरूवत है बाकि सब सही है क्योंकि Islamic militant by Islamic militant culminated culminated जो word है इसको किसके लिए यूज कर रहे है culminated को हम यूज कर रहे है rising violence के लिए rising violence subject है culminated verb है इसमें ठीक है तो यहाँ पर culminated तो सही है और rising violence भी सही है यानि उसको चेंज करने की आपको जरूवत नहीं है पठान को और कश्मीर को आपको चेंज करने की जरूवत है तो इसमें आपका आंसर होगा only B and D चलिए आगे देखते हैं देखें ये कुछ spotting error के question है और इनको देखते हैं she held something at her side which was totally hiding by the falls of her sari she held something उसने कुछ पकड़ा हुआ था she held something तो ये सही है at her side ये यहां भी सही है which was totally hiding के स्थान पर हम बोलेंगे which was totally hidden क्योंकि was के साथ हम वर्प की third form लगाते हैं ठीक है क्योंकि ये past continuous tense नहीं है हम इसमें ये नहीं बोल सकते which was totally hiding जिसको छुपाया जा रहा था जो छुपा हुआ था जो पूरे तरीके से छुपा हुआ था ऐसे हम बोलेंगे तो was hiding में was hidden बोलेंगे एक्चुली यहां पर और was hidden में hidden जो होगा इसको आप third form भी मान सकते हैं लेकिन मेरे साब से ये adjective है यहां पर was hidden it was hidden तो ismr और वाजबर के साथ ismr और वाजबर के साथ अब third form भी लगा सकते हैं और adjective भी लगा सकते हैं जैसे it was totally damaged ठीक है it was stored it was hidden इस तरीके से तो यहां पर यह hiding के स्थान पर इसम होगा hidden और c इसमें आपका सही answer होगा इसमें आपका सही answer होगा तो इस तरीके के spotting questions पूशे जाते हैं आपको अब देखे नेक्स question हम देखते हैं the father forbade his son forbade एक second form है forbid की forbid का मतलब होता है मना करना the father forbade his son यह यहां तक सही है to walk in the sun and play with his friends on the road देखे कितना tricky यह question है देखने से यह sentence बिल्कुल सही लगता है लेकिन इस sentence में एक minor सी mistake है कि the father forbade his son to walk in the sun or यहां पर हम बोलेंगे or in place of and or play with his friends on the road कि यह दोनों अलग-लग activity है father ने अपने son से मना किया कि वो धूप में नहीं चले और अपने धूप में ना चले और अपने friends के साथ भी ना खेले तो end का मतलब होगा कि दोनों activity एक साथ में हो रही है यह ठीक है to walk in the sun and play with his friends लेकि यह दोनों अलग-लग activities है ना तो वो धूप में चले और ना ही वो अपने friends के साथ खेले तो इसलिए यहां पर एंड के स्थान पर इसमें हम और का प्रियोग करेंगे तो इसमें आंसर होगा आपका किसमें है यह सी में है only see इसमें आपका आंसर होगा काफी tricky यह question है next question देखते है the movement which aims to raise awareness movement का मतलब कोई भी आंदोलन aims का मतलब उसका उत्देश है raise का मतलब किसी चीज़ को बढ़ाना या उठाना एक ऐसे आंदोलन की यहां पर बात हो रही है जो awareness को बढ़ाता है the movement which aims to raise awareness जो जन्जागरती को बढ़ाता है awareness को बढ़ाता है which aims to raise awareness about climate change climate change के बारे में जो हमारी awareness को बढ़ाता है hopes to bring people together उसे ऐसी उमीद की जाती है कि वो लोगों को साथ में लाता है bring people together to think about what they can do for for एक proposition होता है यदि आप for यहां पर आप लगाएंगे तो आपको word की ing form लेना पड़ेगी यहां पर लेकिन यह सही जो word होना चाहिए यहां पर वोना चाहिए to what they can do what they can do to reduce what they can do to reduce तो यहां पर in place of for you should write to तो कितने tricky questions आते हैं banking exam में और बहुत ही minor और बहुत ही subtle mistakes होती है जिनको पहचारना बहुत मुश्किल होता है और इस तरह की errors को के बड़ा practice से कर सकते हैं तो इसमें आपका answer होगा D which they can do to reduce harmful pollution D इसमें आपका सही answer होगा question number 8 देखते हैं I decline the invitation not because I did not want to go but because I have no time यह sentence सरल है decline यानी past tense की बात हो रही है यहां पर देखें यहां पर भी यह past tense की परब लगी हुई है तो past tense की परब लगी हुई है तो इसका मत्तब है पूरा sentence ही आपको past tense में लिखना होगा और in place of have यहां पर आपको बोलना पड़ेगा had तो यहां पर D आपका answer हो जाएगा ठीक है तो इसका answer होगा आपका D तो यह है real questions banking के और सेब इसी तरीके के question आप forthcoming banking exams में आप expect का सकते हैं और इस तरह के questions काफी questions में अपने block section में दे रहा हूँ पूरे explanation के साथ और पूरे answer के साथ और इन तो इन blocks को आप जरूर पढ़े examiner.in website पर block section में आपको जाना है इसके लिए login करने की जरूरत नहीं है वहीं से आप open करके इन blocks को आप पढ़ें और इन से आप फाइदा उठाएं ठीक है तो इस वीडियो क्लास में इतना ही अब मैं आप से बिलूँगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में थैंक यू झाल करके झाल मैं दो झाल